हेलो स्टूडेंट, आज हम चैप्टर सेकंड का नेक्स्ट पार्ट शुरू करते हैं, जिसमें हम पढ़ रहे थे कि किस तरह से जो प्राचीन काल में मनुष्य है वो फार्मर बना, शिकारी बना और उसने किस तरह से अपना बसावट शुरू की और कैसे कैसे जो जैसे जैसे पृथ्वी अनुकूल होती गई मनुष्य का जीवन उनके अनुसार ढलता गया। अब कुछ साइट्स मिली हैं। साइट मैंने वो जगह जहाँ पर प्राचीन काल के अवशेष मिलते हैं, चीज़ें मिलती हैं, वो कहाँ कहाँ मिली हैं। अगर हम मैप को देखें, मैप मैंने आपको बताया था, ये देखो आप मैप, ये यहाँ पर ऐसी बहुत सारी चीज़ें मैंने बताई थी, जैसे ब्रुज होम जो जम्मू कश्मीर में, मेहरगढ़ पाकिस्तान में है, कोल्डीवा महागढ़ उत्तर प्रदेश, चिरोंद बिहार में। तो इस तरह बहुत सारी जगह है जहाँ पर पुरानी चीज़ें हमें मिली हैं। तो आज हम इन चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे कि क्या-क्या चीज़ें कहाँ-कहाँ मिली हैं। You will notice a number of blue squares, बहुत सारे ब्लू स्क्वायर आपने देखे हैं। ईच मार्क्स ए साइट, ऐसी जगह बताते हैं ये blue marks from where archaeologist, जहाँ पर जो पुरातत्वविद है, आर्कियोलॉजिस्ट बच्चे वो होते हैं, मैंने पिछले वीडियो में बताया था, जो पुरानी चीज़ों का अध्ययन करते हैं, have found many evidence of early farmers and herder. उन्हें कुछ ऐसी चीज़ें मिली हैं जो ये साबित करते हैं कि उस टाइम मनुष्य फार्मर के रूप में और पशुपालक के रूप में रहता था। These are found all over the subcontinent, और सब कॉन्टिनेंट भी बता दिया था मैंने, एशिया और अफ्री एशिया और सॉरी भारत और उसके पड़ोसी देशों को मिलाकर जो लैंड फॉर्म बनती है उसे सब कॉन्टिनेंट कहते हैं। Some of the most important ones are in the north west. North west ये इस तरह से आप किसी भी जगह की लोकेशन देख सकते हो, और नॉर्थ ये है और वेस्ट है इस तरफ है, तो ये जो बीच का पार्ट है वो नॉर्थ वेस्ट है। In the present Kashmir and in east and south India, south north और वेस्ट में जो ये साइट है ये मिलती हैं। To find out whether these site are settlement of farmers and the herder, scientist study evidence of plant and animal bones. इस ये सेटलमेंट जो है, मतलब जो ये बसावट थी, क्या ये फार्मर्स की थी या हार्डर की थी, तो जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने जो पेड़ पौधों एनिमल्स, पेड़ पौधे एनिमल्स की हड्डियाँ मिली हैं उनका अध्ययन किया है और उन अध्ययन से पता चलता है। ये नहीं कि कोई भी हमें स्केल्टन मिल गया, बोन्स मिल गई, हड्डियाँ मिल गई, उसके आधार पर नहीं, साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट होते हैं फिर उनके।
मापा जाता है किसी न किसी चीज़ से। One of the most exciting find including includes remain of the burnt grain और जले हुए अनाज के दाने मिले हैं। इससे पता चलता है कि मनुष्य ने अनाज उगाना शुरू कर दिया था और उसे भून कर खाना शुरू कर दिया था। This may have burnt accidentally or one purpose. ये हो सकता है कि वो ग्रेन आग लग गई हो ग्रेनरी में, इस वजह से जला हो या फ़सल में आग लग गई हो या किसी पर्पज से जलाया गया हो। Scientist can identify these grains and so uh, so we know that a number of crops were grown in the different part of the subcontinent. In grain जले हुए ग्रेन्स को की स्टडी करके साइंटिस्ट ये बताते हैं कि इस सब कंटिनेंट में क्रॉप्स कौन कौन सी उगती थी। They can also identify the bone of different animals. Different different animals की बोन से पता लगाया जाता है कि कौन कौन से एनिमल उस टाइम हुआ करते थे। देखो बच्चों, बहुत सारे एनिमल इस धरती से ख़त्म हो चुके हैं, लेकिन उन, उनकी हड्डियाँ, उनके अवशेष देखकर पता लगाया जा सकता है कि अभी वो उस टाइम थे। जैसे अगर अंटार्कटिका पर जाओगे तो आप बड़े बड़े मैमल, हाथी हाथी से तीन गुना बड़े मैमल जो हैं वो पृथ्वी पर हुआ करते थे, लेकिन अब उनके हड्डियाँ हैं, सिर्फ अवशेष हैं, जिसे पता चलता है कि कभी इस पृथ्वी पर इतने बड़े बड़े जानवर हुआ करते थे। इसके अलावा डायनासोर, उनके भी अवशेष ही तो मिले हैं। डायनासोर पृथ्वी पे है थोड़े नहीं, अब एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। तो इस तरह से बहुत सारे बोन्स या हड्डियों से हम पता चला, चलाते हैं कि कौन कौन सी चीज़ें प्राचीन काल में थी। Toward a settled life. Settled life का मतलब है जब जब आदमी ने बसना शुरू किया हो, ठीक है, घर बनाने शुरू किए हो, खेती बनाने शुरू, खेती करने शुरू कर दी हो, एक जगह पर रहना शुरू कर दिया हो। और इस तरह के घर जो है जम्मू कश्मीर में कहाँ मिलते हैं? पिट हाउसेस है। पिट मैंने जो गड्ढा खोद के नीचे सुरंग जैसे टाइप में बनाए जाते हैं, which were dug into the ground, जो ग्राउंड के अंदर खोदे जाते हैं, with step leading into them, और सीढ़ियाँ लेकर जाती है अंदर, क्योंकि आपको पता है जम्मू कश्मीर का मौसम जो है बहुत ठंडा होता है। आज से तीन चार हजार साल पहले जब कार्बन डाइऑक्साइड इतनी बड़ी नहीं थी वायुमंडल में, तो और भी ज़्यादा ठंड होती होगी, इसलिए मकान जो है ज़मीन खोद कर बनाए जाते थे। These may have provide shelter in cold weather, जो बहुत ठंडे मौसम में उनको शेल्टर आश्रय प्रदान करते थे। Archaeologist have also found cooking huts both inside and outside of the hut. जो कुकिंग हट हैट्स थे, हैट्स का मतलब होता है जहाँ खाना वाना बनाया जाता है, जैसे चूल्हा वगैरह होता है घर में, वो घर के अंदर भी हैं, बाहर भी हैं। हट है, झोपड़ी टाइप घर है। We suggested that depending on the weather, जब वेदर अच्छा होता तो वो बाहर खाना बना लेते, अगर वेदर अच्छा नहीं था तो वह अंदर। अगर आप भी जम्मू कश्मीर अभी भी जाओगे ना तो एक अंगीठी हर घर में आपको मिलेगी। यहाँ से उसमें ये इस तरह से अंगीठी बनी होती है, बड़ी सुंदर लगती है, ऐसे फ्लेम जलती रहती है उसमें और वो सारे घर को गर्म रखती है। अगर और भी देखोगे आप, अगर जो कश्मीरियों को, तो जब कश्मीरी बस वो वगैरह में चढ़ते हैं ना, तो उनके साथ जम्मू कश्मीर का यहाँ इलाका है जहाँ ठंड बहुत पड़ती है, लंबे लंबे लबादे वो पहनते हैं और उन लबादों के अंदर एक छोटी सी अंगीठी लेकर वो चलते हैं, लालटेन सी टाइप, ताकि वो अंगीठी उन्हें गर्म रख सके। ठीक है। People could cook food either indoor and outdoor. तो इस तरह से जैसे सिचुएशन होती बाहर या भीतर वो खाना बनाते थे। ड्रॉ ए पिट हाउस, ये आपकी वो है, आपने एक पिट हाउस ड्रॉ करना है, आप नेट से सर्च करके उनका आकार देख सकते हो, फिर ये ड्रा कर सकते हो। Stone tools have been found from many sites as well. पत्थर के औजार बहुत जगह मिले हैं। Many of these are different from the earlier Paleolithic tools and that is why they are called Neolithic. बहुत सारे जो पत्थर के औजार थे वो जो प्राचीन काल में पाए के बने हुए थे, वो तो उनके तो बच्चों टेक्नोलॉजी इतनी अच्छी नहीं थी, इसलिए उन्हें पुराने ढंग के हथियार कहा जाता था, पैलियोलिथिक। लेकिन जो नए किस्म के थे, पतले थे, तेज थे, टेक्निक अच्छी थी, उन्हें नियोलिथिक कहते हैं, नए युग के हथियार। These include tools that were polished to give a fine cutting edge and mortars and pestles used to for grinding grain and other plant produce. और उनके जो कटिंग एज हैं, जिस किनारे से वो काटते हैं, उनकी हत्थे वगैरह होते हैं। जैसे मान लो ये दराती बना दी ना, ये हत्ते बना दिए, ये इनका कटिंग एज है, तो वो पुराने वाले हथियारों से काफ़ी अच्छे थे। मतलब धीरे धीरे मनुष्य ने अपना दिमाग लगाना शुरू कर दिया और सुविधा के अनुसार जो औजार थे वो भी सही करने शुरू कर दिए। Mortars at the same time tools of the Paleolithic type continue to be made and use and remember many kind of earthen earthen pot have been also found. जो पुराने किस्म के हथियार हैं वो भी बनते रहे, उनका यूज होता रहा। देखो इनको पकड़ना भी कितना मुश्किल होता है। Many kind of earthen pot, earthen pot कच्चे घड़े, कच्ची मिट्टी के घड़े। या घड़े लगा लो, कच्चे मिट्टी के घड़े। मिट्टी के घड़े बनाए जाते थे। Also found they were sometimes decorated उनको डेकोरेट किया जाता है। आप देखोगे ना कुम्हार के घड़े ऐसे बनाए जाते हैं और उनके ऊपर इस तरह से पेंट की जाती है। ठीक है ना? इसी तरह के पुराने जो मटके मिले हैं, घड़े मिले हैं, जो पॉलिश्ड भी होते थे और पेंट भी होती थी, उन पर डेकोरेटेड होते थे और वो इस किसी लिए यूज़ करते थे चीज़ों को स्टोर करने के लिए। अनाज डाल दिया, कोई भी गुड़ डाल दिया, इस तरह से। People began using pots for cooking food बाद में ये फ़ूड अगर आप भी अभी भी बीकानेर, राजस्थान वगैरह में जाओगे बच्चों, वहाँ आपको ऐसी ही चीज़ें मिलेंगी जहाँ लोग ऐसे ही घड़ों में अभी भी अनाज रखते हैं, यहाँ घड़ों में पेंटिंग की होती है। ब्लैक या वाइट पॉलिश की जाती है। और वो खाने के लिए भी ऐसे तवे होते हैं मिट्टी के, उन पे वो खाना बनाते हैं। अब दोबारा से हमारी सभ्यता इनका प्रयोग करने लगी, जैसे मिट्टी के बर, उसमें चाय आती है बड़ी महँगी, अगर मेले वगैरह में जाते हैं तो मिट्टी के में बन उसमें दही वगैरह डाल के दी जाती है, दूध डाल के दिया जाता है, बड़ा अच्छा लगता है। वृंदावन जाओगे वहाँ हर दुकान पे आपको मीठी दही मिलेगी इसके मिट्टी के कसोरों में। तो ये एक अच्छी सभ्यता थी हमारी, क्योंकि मिट्टी का में बर्तन के साथ कोई क्रिया नहीं करते, फिर ठंडी रखते हैं चीज़ों को। तो उस टाइम भी कुकिंग फ़ूड के लिए मिट्टी के कुल्हड़ वगैरह का प्रयोग होता था। Specially like rice, wheat diet before they began weaving weaving clothes using different kind of material, for example cotton that could now be grown. और इसके साथ साथ जैसे ये देखो जार मिट्टी का बर्तन है, वो रखते थे और क्लोथ्स का प्रयोग करते थे, भिन्न भिन्न मटेरियल यूज़ करते थे। Did these things everywhere and all at once क्या ये चीज़ें हमें हर जगह मिली हैं? नोट कहीं कोई चीज़ मिली है, कोई कहीं कोई चीज़ मिली है। No quite in many area man and women still continue to hunt and gather food कई जगह तो लोग अब भी मतलब खेती नहीं करते थे, अब भी उसी पर फ़ूड गैदरिंग पर लगे हुए थे हाँ शिकार करते थे। अगर आप नॉर्थ ईस्टर्न इलाकों में जाओगे ना भारत के, यहाँ बहुत सारी ट्राइबल जातियाँ हैं बच्चों।
जो लोग अभी भी इसमें जंगलों में रहते हैं। आप अगर अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जाओगे, लक्षद्वीप में और अंडमान में, यहाँ बहुत सारे ट्राइबल है जो आज भी जानवरों को मारते हैं, खाना खाते हैं और उन्होंने अभी जैसे समाज है उसकी तरह रहना नहीं सीखा है। उनसे भी आप एग्जाम्पल ले सकते हो कि उस टाइम मोस्टली जो लोग हैं ऐसे ही रहते होते थे। Did this change everywhere at all once? लेकिन ये सारी एक जगह चेंज नहीं आए, बहुत सारी जगह तो जो लोग हैं वो खाना प्रोड्यूस करना सीख गए थे, लेकिन अभी भी बहुत सारे लोग शिकार और फूड को गैदर करने में लगे हुए थे। And elsewhere people adopt farming and herding slowly over several thousand year. Beside, in some cases people try to combine these activities, doing different thing during different season. लेकिन अभी भी मिक्स लाइफ जी रहे थे, कहीं खेती कर रहे थे एक सीजन में, दूसरे सीजन में खेती नहीं करते थे तो वो हर्डर और शिकारी बन जाते थे, मतलब दोहरा जीवन वो जी रहे थे। अभी भी हमारे देश में बिहार में चले जाओगे वो लोग शिकार भी करते हैं, मतलब ऐसे सांप चूहे वो मारकर ढूंढने में लगे रहते हैं, साथ में वो खेती के काम में भी लगे रहते हैं। पेट भरने के लिए बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं। A closer look, living and dying Mehrgarh. देखो बच्चों, पैदा और मरना, मतलब इसका ये मतलब है कि उस टाइम पॉपुलेशन कैसे रहती थी, पॉपुलेशन कहाँ ज़्यादा थी और मरने के बाद संस्कार कैसे होते थे। जैसे मुसलमान है वो बच्चे क्या करते हैं, वो दफनाते हैं, ठीक है, कब्र में। इसी तरह जो क्रिश्चियंस हैं वो क्या करते हैं, वो ताबूत में वो दफना देते हैं वो भी। लेकिन जो हिंदू लोग हैं वो क्या करते हैं, वो जलाते हैं, संस्कार करते हैं। इसी तरह जो बहुत सारी डेड बॉडीज मिली हैं भारत में, इससे पता चलता है कि उस टाइम भी लोग जलाते नहीं थे, गाड़ते थे, मतलब दफन अंदर कब्र बना देते थे। जैसे आर्य आए ना भारत में, आर्य संस्कृति उत्पन्न हुई भारत में, तब ये जो हिंदू संस्कारों के अनुसार दहन की प्रक्रिया शुरू हुई, जलाना शुरू हुए डेड बॉडीज को। नहीं तो ऐसे अवशेष मिले हैं बच्चों जिसमें पता चलता है कि उस टाइम जो आदमी मर जाता है उसको दफनाया जाता था, जलाया नहीं जाता था। मेहरगढ़ आपने ढूंढना मैप पे को, एक बार सोचो एक मिनट कहाँ था, फिर मैं दिखाऊंगी। ये था पाकिस्तान में मेहरगढ़, ये देखो ये मेहरगढ़ है, दिख गया? यस, ये मेहरगढ़ है। तो ये मेहरगढ़ के बारे में क्या बता रहा है, उसमें ऐसे बहुत सारे अवशेष मिले हैं। This site is located in the fertile plain, आपको पता है ये भारत है बच्चों, और यहाँ पंच न, पांच नदियां बहती हैं। जो सिंधु नदी है वो यहाँ से चलकर थोड़े से हिस्सा हिंदुस्तान में आके पाकिस्तान में बहती है, और बहुत सारी हिंदुस्तान की जो नदियाँ, इंडिया की नदियाँ, चेनाब, झेलम, सतलुज, रावी, ब्यास, ये बहुत सारी नदियाँ इसमें मिलती हैं। तो ये क्या नदियाँ फर्टाइल हैं जो ताज़ी मिट्टी बहाकर लेके आती हैं, नया खद्यान का लिए प्लेन बनाती हैं, मिट्टी बिछाती हैं, और यहाँ खूब अन्न पैदा होता है। तो मेहरगढ़ एक बड़ा शहर था उस टाइम, जिसके अवशेष मिले हैं मेहरगढ़ के। Located in a fertile plain, जो उपजाऊ मैदान में है, near the Bolan pass. Bolan pass जैसे अफगानिस्तान, ये पाकिस्तान है, यहाँ क्या आ जाता है, इंडिया आ जाता है। पहले भारत एक ही था ना, पाकिस्तान तो बाद में उन्नीस सौ सैंतालीस में ही अलग हुआ हमसे। तो ये बोलान दर्रा है यहाँ, अफगानिस्तान से और दूसरे जगह से, यहाँ से मध्य एशिया से लोग आते थे इस दर्रे के तहत। दर्रा होता दो पहाड़ियों के बीच आने जाने का रास्ता बच्चों, ठीक है, पास पास मैंने दर्रा। Bolan pass which is one of the most important route into Iran. Iran जाता है ये, देखो यहाँ पाकिस्तान है, यहाँ इंडिया है, आपको पता ही है इंडिया है, उसके बाद यहाँ अफगानिस्तान है, उसके बाद ईरान चला जाता है, इसके बाद ईरान आ जाता है। Mehrgarh was probably one of the place where people learn to grow barley and wheat and rear sheep and goats for the first time in this area. जो मेहरगढ़ के लोग थे वो एक इम्पोर्टेंट रूट पे जो ईरान जाता था उस पे स्थित था, बोलन पास के नज़दीक। लोगों ने सीखा बार्ले, वीट, गेहूं कैसे उगाया, भेड़ें कैसे पाली जाती हैं, बकरियां कैसे पाली जाती हैं। At this time it is one of the earliest village that we know about. ये एक ऐसा गांव है जिसके बारे हम बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानते हैं। Village that we know about. At the same time at this site many animal bones are found. बहुत सारी जो पशु हैं उनके बोन्स हड्डियाँ मिली हैं। Bones of wild animal such as deer, pig and also bones of sheep and goat are found. Other find at Mehrgarh include remains of square और रेक्टेंगल। ये इस तरह से नगर बसा हुआ था भाई। हाउस भी उनके इसी तरह से होते थे। देखो सारे नगर की गलियाँ ऐसे होती थी और उनमें घर जो बने होते थे वो भी ऐसे ही चार चकोने बने होते थे। ठीक है, बड़ा ही मतलब वेल सेटल था। आज की तरह ही नालियाँ बहुत पक्की थी। सभी घरों के जो नालियाँ थी वो मेन नाली से जुड़ी हुई थी। ठीक है, ये घर का डिजाइन है जो खुदाई से मिला है। अगर आप मेहरगढ़ जाओगे तो इस, ये अभी फोटो में है लेकिन उसको असली में पाओगे आप। A house in Mehrgarh, this is what a house in Mehrgarh way may have looked like. In what way in this house similar to one in which you live. बिल्कुल सिमिलर होते थे, कई दो मंजिले होते थे, कई एक मंजिले होते थे। कुआँ होता था हर घर में। ठीक है बच्चों, each house had four or more compartment. Four या उससे ज़्यादा कंपार्टमेंट होते हैं, ये कंपार्टमेंट होते थे, ये इस तरह से कंपार्टमेंट होते थे। Some of which may have been use for the storage. कुछ अन्न रखने के लिए, जैसे हमारे यहाँ पिछले अगर पुराने बिल्कुल पुराने घर दोगे तो गाँव में उन्हें सोपे बोलते हैं, तो उनमें कुछ अनाज रखा जाता था। When people die, जब लोग मरते, their relative and friends generally pay respect to them. उनके फ्रेंड और उनके रिश्तेदार उनको रिस्पेक्ट देते थे और जब वो मर जाते थे उनके साथ बहुत सारी वस्तुएँ रख दे देते। जैसे ये एक ब्राइवल, ब्राइल है, मतलब जले हुआ, सॉरी शव है किसी का, कब्र में से निकला है, उनके साथ एक बकरी मिली है, बर्तन मिले हैं। जो अमीर होता वो ज़्यादा चीज़ें रख देते, गरीब होते तो वहाँ कम। इससे भी पता चलता है कि वहाँ अमीर गरीब थे। ठीक है। Them perhaps in the belief that there is some form of life after death. वो इतने चीज़ें क्यों रखते थे ब्राइल के बाद? क्यों? क्योंकि उनको लगता था कि जीवन के बाद भी, सॉरी डेथ के बाद भी जीवन है। Burial is one such arrangement. Several burial site have been found in Mehrgarh. In one instance the dead person was buried with a goat. बहुत सारी ऐसी साइट हैं जब मनुष्य दफन है, शमशान घाट बहुत ज़्यादा है, और एक कब्र में तो एक बकरी भी मिली है, which were probably meant to serve as food to in the next world. और किस लिए रख दी कि ये मरेगा तो ये बकरी को खा लेगा, फिर इसे भूख लगेगी। तो मतलब लोगों की अपनी अपनी कल्पना है भाई, ये कितना सच है कितना नहीं पता नहीं। Cave painting in France, France में गुफाएँ हैं, ऐसे गुफाओं में पेंटिंग मिली है बच्चों।
हम्म? गुफाओं में इस तरह से कोई पहाड़ी गुफा है, उसमें इस तरह से कोई पेंटिंग मिली है। The painting below in from a cave in France, this site was discovered by four school children more than a hundred year ago. बहुत साल पहले चार स्कूल के बच्चों ने इसको खोजा था। Painting like this were made between twenty thousand to ten thousand year. ये पेंटिंग जो बनी है बीस साल से, बीस हज़ार साल से दस हज़ार साल पहले। Many of these were animals such as wild horses, aurochs and older wild form of cattle, bison, woolly rhinoceros, reindeers and bears painted in bright colour. मतलब देखो, अगर ये एनिमल को वो जानते थे, उनकी पेंटिंग बनाई, तो इसका मतलब ये है कि इस तरह के एनिमल वहाँ पाए जाते थे, ठीक है ना। उन्हीं एनिमल्स के चित्र बनाएँगे ना जहाँ जो वो, जिनसे वो जानकार थे, जिनके वो ब्राइट कलर में ये पेंटिंग है। और अभी भी देख लो भाई, बीस हजार साल बाद भी ये पेंटिंग अभी भी तक है। These colours were made of from minerals like ochre and the iron ore and the charcoal. It is possible that these painting were done on ceremonial occasion. ये माना जाता है कि किसी उत्सव के टाइम ये पेंटिंग बनाई जाती थी। और किससे बनाई जाती थी? ओचरे, आयरन ओरे जो अब लोहा शक उससे, और चारकोल। चारकोल समझते हो बच्चों, जो सड़कों वगैरह पे बिछाया जाता है चारकोल, तारकोल भी कहा जाता है उनको। और perhaps they were made of special ritual, या किसी विशेष अवसर पर यह चीज बनाई जाती है। ये देखो, ये पेंट है वो कितनी अच्छी है, बीस हजार साल पहले भी। These colour were made of minerals, ये हो गया है। Can you think the other reason? Rituals perform by hunter before they went to in search of prey. या ये है कि जब वो कभी शिकार के लिए जाते थे उससे पहले ये पेंटिंग बनाई जाती थी। क्यों बनाई जाती थी? कि हमें शिकार मिल जाए, ठीक है। न्योलिथिक साइट, ऐसे जगह जहाँ पर अभी भी नए किस्म के वो मिले हैं, हथियार मिले हैं। टर्की, टर्की का पता है कहाँ है? देखो यहाँ से एशिया है, यहाँ से अफ्रीका ख़त्म होता है और यहाँ से यूरोप शुरू होता है, तो बीच में टर्की है।
इसका कल्चर एशिया से मिलता है, लेकिन इसकी बहुत सारी चीज़ें वेस्टर्न कंट्रीज से मिलता है, उनके जैसे सकल सूरत ये। तो ये एक है बीच की, बीच का देश है। One of the most famous Neolithic site Cattle Höyük Höyük Cattle Höyük जो है वो एक नियोलिथिक साइट है, ये जगह का नाम है जहाँ पर was found in Turkey. Several things were brought from great distance, flints and from Syria, cowries from Red Seals, shell from Mediterranean Sea and used in the settlement. ये क्या बता रखा है बेटा? ये बता रखा है कि बहुत सारी चीज़ें वो बहुत देशों से लेकर आते थे। जैसे फ्लिंट है, वो सीरिया से आती थी, सीरिया इसका एक पड़ोसी देश है। कॉवरीज ये रेड सी से, जो लाल सागर वहाँ से आते थे। सेल्स जो है वो मेडिटेरियन मध्य, जिसे बोलते हैं मध्य सागर, वहाँ से आते थे। And use in the settlement, और वहाँ प्रयोग किए जाते थे लोगों के द्वारा। Remember there was no carts, most thing would have been carried on the back back to pack animal such as cattle और बाई पीपल। ठीक है, ये आपका चैप्टर था बच्चों, खत्म हो गया है। ध्यान से पढ़ लेना, बहुत सारी चीज़ें क्यूरियोसिटी पैदा हुई होगी, उनको नेट से सर्च कर लेना, जैसे टर्की को सर्च।